Hello students, this is Vishavjeet Singh and you are watching Science with VS. तो आज जो है हम लोग Ohm's Law करने वाले हैं। Electricity का ये थर्ड पार्ट है, इससे पहले ही दो पार्ट बन चुके हैं, उनका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में और ऊपर आई बटन में भी मिल जाएगा, उन्हें देखें तो जाके आज का पार्ट आपको अच्छे से समझ में आएगा। तो आज हम लोग Ohm's Law के बारे में पढ़ेंगे। Ohm's Law, ठीक है, क्या होता है। एक्चुअली ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक है, इससे एक फॉर्मूला मिलता है जो हमेशा यूज होगा जब तक आप Electricity पढ़िएगा। तो टॉपिक इंपॉर्टेंट है पर है बहुत ही आसान, ठीक है। अभी जो मैं एक्सप्लेन करूंगा उसके बाद आपके सारे डाउट्स, कोई भी डाउट होगा इस टॉपिक से रिलेटेड तो वो क्लियर हो जाएगा, ठीक है। तो Ohm's Law जो है यहाँ पे आपका पहले स्टेटमेंट दिया हुआ है, तो स्टेटमेंट जो है उसको बाद में देखेंगे, पहले हम इसको ऑब्जर्व करते हैं कि क्या है Ohm's Law, ठीक है, कैसे ये स्टेटमेंट आया। तो सबसे पहले देखिए यहाँ पे एक हमने सर्किट लिया है, ठीक है, ये एक सेल है, तो सेल है तो ये पॉजिटिव टर्मिनल है, ये नेगेटिव। बड़े बिगर लाइन से हम पॉजिटिव टर्मिनल को डिनोट करते हैं और स्मॉलर लाइन से नेगेटिव टर्मिनल को। तो यहाँ से आपका जो करंट है पॉजिटिव टू नेगेटिव, हमने कल ही देखा, मतलब पिछली वीडियो में ही देखा, क्या देखा कि हम जो करंट का डायरेक्शन है वो पॉजिटिव टू नेगेटिव लेते हैं, पर इलेक्ट्रॉन्स का डायरेक्शन जो है वो नेगेटिव टू पॉजिटिव होता है। तो यहाँ पे जो है ये करंट का डायरेक्शन है, तो क्या होगा, ये बल्ब ग्लो होने लग जाएगा, ठीक है। अब सपोज कीजिए कि यहाँ पे जो हमने पोटेंशियल डिफरेंस लिया था वो सिक्स वोल्ट का था, ठीक है, ये सेल का जो पोटेंशियल डिफरेंस है वो सिक्स वोल्ट है। मान लीजिए हम इसको घटा देते हैं, ठीक है, अब इसको हम क्या कर दिए, हम लोगों ने इसको थ्री वोल्ट कर दिया, तो जो ग्लो है बल्ब का वो डिक्रीज हो जाता है, हो जाएगा, होगा ही, है ना। आपके घरों में अगर मान लीजिए कि जैसे हमारे घरों में टू ट्वेंटी वोल्ट का पोटेंशियल डिफरेंस आता है, ठीक है, पोटेंशियल डिफरेंस रहता है घरों में, ठीक है, तो बल्ब जल रहा है, मान लीजिए पोटेंशियल डिफरेंस घट गया तो क्या होता है, बल्ब का ग्लो कम हो जाता है, होता है ऐसा, बिल्कुल होगा। वैसे ही अगर आप इसको बढ़ा दीजिएगा, अभी तीन था, अब फिर से नौ, अब हमने लोगों ने इसको नौ कर दिया, तो ये जो ग्लो है ये क्या हो गया, फिर इंक्रीज कर गया, ठीक है। जब पोटेंशियल डिफरेंस हम घटा रहे हैं तो बल्ब का ग्लो घट रहा है, पोटेंशियल डिफरेंस बढ़ा रहे हैं तो बल्ब का ग्लो बढ़ रहा है। तो इससे आपको कुछ समझ में आ रहा होगा, समझ में ये आ रहा है कि बल्ब ग्लो कैसे कर रहा है। पहले ये समझिए, बल्ब ग्लो कर रहा है Electricity के कारण, तो मतलब बल्ब का ग्लो घट रहा है, यानी वहां पे इलेक्ट्रिक करंट जो है वो कम हो रहा है, और बल्ब का ग्लो बढ़ रहा है तो इलेक्ट्रिक करंट बढ़ रहा है। तो यहाँ से आपको समझ में क्या आया कि पोटेंशियल डिफरेंस बढ़ाने पे जो आई है, इलेक्ट्रिक करंट है, वो बढ़ रहा है, पोटेंशियल डिफरेंस घटाने पे इलेक्ट्रिक करंट घट रहा है।
है ना। यही हो रहा है, इलेक्ट्रिक करंट बढ़ रहा है घट रहा है, तभी बल्ब का जो ग्लो है वो भी घट रहा है बढ़ रहा है, है ना। तो यहां से ये चीज अगर आपको समझ में आ गया तो यही चीज Ohm's Law बोलता है। Ohm's Law क्या करता है, it states that potential difference across a circuit is directly proportional to the current flowing in the circuit. जो पोटेंशियल डिफरेंस होगा किस, किसी भी दो पॉइंट के बीच में किसी सर्किट में, तो वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होगा किसके, उन दोनों पॉइंट्स के बीच में जो इलेक्ट्रिक करंट फ्लो हो रहा है। पर वहां पे कुछ है और कुछ लिखा हुआ, under constant physical conditions. Constant physical conditions में क्या क्या आएगा, जैसे टेम्परेचर, ठीक है, टेम्परेचर नहीं बढ़ाना घटाना, टेम्परेचर हम कांस्टेंट रखे हुए हैं, ठीक है। अब हम वायर कोई चेंज कर देंगे तो प्रॉब्लम, तो क्या कहते हैं ये चेंज हो सकता है, या वायर बड़ा कर दिए वायर छोटा कर दिए, ये सब चीज़ें नहीं कर, कर सकते हैं। हमको एक सिंपल सा वायर लेना है, उससे सर्किट बनाना है। सिर्फ पोटेंशियल डिफरेंस को अगर हम चेंज करें तो हमको देखने को क्या मिलेगा कि इलेक्ट्रिक करंट चेंज हो रहा है, ये Ohm's Law कह रहा है, ठीक है। इसीलिए यहाँ पे लिखा है कि कांस्टेंट फिजिकल कंडीशंस होनी चाहिए, टेम्परेचर जो है वो फिक्स होना चाहिए, टेम्परेचर आप बढ़ा नहीं घटा नहीं सकते हैं, ठीक है। तो इसको ऑब्जर्व करने के लिए जैसा कि हमने यहाँ पे किया, यहाँ पे हमने कुछ चेंज नहीं किया, सिर्फ पोटेंशियल डिफरेंस को हम चेंज कर रहे हैं, तो उससे हमको दिख रहा है कि आई चेंज हो रहा है। तो यहाँ से आप क्या लिख सकते हैं कि V is directly proportional to I, यही कह रहा है वो, डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है करंट के, तो क्या हो गया, V is directly proportional to I। तो जब भी हम क्या लिखते हैं, साइन ऑफ प्रोपोर्शनैलिटी लगाते हैं, तो उसको इक्वालिटी में चेंज करने के लिए हम लोग क्या करते हैं, एक कांस्टेंट लगाते हैं, है ना। ये पढ़ रहे हैं आप लोग नाइन्थ क्लास से ही, आपको पता होगा। तो यहाँ पे हम लोग एक कांस्टेंट लगा देंगे आर, ठीक है। तो यहाँ पे जो कांस्टेंट यूज हुआ वो है आर। अब ये आर क्या है, तो ये आर है रेसिस्टेंस। अब ये कहाँ से आ गया? अभी तक तो हम लोगों ने चार्ज के बारे में पढ़ा, इलेक्ट्रिक करंट के बारे में पढ़ा, पोटेंशियल डिफरेंस के बारे में पढ़ा, पिछली वीडियोस में यही सब पढ़ा। तो अब ये रेसिस्टेंस कहाँ से आया, क्या होता है, ठीक है, ये समझना जरूरी है कि रेसिस्टेंस क्या होता है। तो चलिए पहले रेसिस्टेंस को समझते हैं, क्या है रेसिस्टेंस। ऐसे अगर हम रेसिस्टेंस का हिंदी मीनिंग की तरफ जाएं तो रेसिस्टेंस मतलब कोई चीज जो अपोज करता है किसी चीज को, है ना, उसी को रेसिस्टेंस बोलते हैं। अपोजिशन का आप सिनोनिम समझ सकते हैं इसको। तो मतलब ये करंट को अपोज करता है। रेसिस्टेंस क्या करता है, करंट को अपोज करता है। तो पहले रेसिस्टेंस क्या होता है ये समझते हैं। तो जैसे मान लीजिए कि हमने एक कंडक्टर लिया है, ठीक है, मान लीजिए कि कॉपर का है, ठीक है, तो कॉपर का कंडक्टर है तो क्या होगा, इसमें कॉपर के एटम्स प्रेजेंट होंगे, ठीक है, इतने दूर दूर नहीं होंगे, बस दिखाने के लिए यहाँ पे बनाया है मैंने। तो यहाँ पे देखिए इलेक्ट्रॉन्स क्या होंगे, फ्री है, फ्री इलेक्ट्रॉन्स भी होंगे, क्योंकि हमने पढ़ा था फर्स्ट वीडियो में ही कि जब तक फ्री चार्ज प्रेजेंट नहीं होगा किसके पास, कंडक्टर के पास, हाँ, जब तक फ्री चार्ज कंडक्टर के पास प्रेजेंट नहीं होगा तब तक इलेक्ट्रिसिटी फ्लो ही नहीं करेगा। तो यहाँ पे फ्री इलेक्ट्रॉन्स का होना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो फ्री इलेक्ट्रॉन्स मतलब ऐसे इलेक्ट्रॉन्स होते हैं जिनको मेटल लूज कर सकते हैं, है ना। ये हम पढ़ चुके हैं फर्स्ट वीडियो में, नहीं देखा वो वीडियो तो आप देख सकते हैं। तो अब हम लोग क्या करेंगे, तो इनका डायरेक्शन इधर उधर, मतलब हमने देखा था कि जब तक हम इसमें पोटेंशियल डिफरेंस कनेक्ट नहीं करते हैं तो इलेक्ट्रॉन्स का डायरेक्शन जो है हर तरफ होता है, कोई इधर जा रहा है, कोई उधर जा रहा है, कोई इधर आ रहा है, हर हर तरफ जो है डायरेक्शन होता है। पर जैसे ही हम एक पोटेंशियल डिफरेंस यहाँ अटैच कर देते हैं, मतलब बैटरी मान लीजिए या सेल हमने अटैच कर दिया, तो अब ये नेगेटिव टर्मिनल यहाँ पे भी ये नेगेटिव हो जाएगा, ये पॉजिटिव है तो ये पॉजिटिव हो जाएगा, तो नेगेटिव वाला पार्ट इलेक्ट्रॉन्स को रिपेल करेगा, तो इलेक्ट्रॉन्स के पास एक अब डायरेक्शन आ जाएगा, और पॉजिटिव वाला पार्ट इलेक्ट्रॉन्स को अट्रैक्ट करेगा। तो इलेक्ट्रॉन्स का डायरेक्शन देखिए, इस डायरेक्शन में, मतलब इस डायरेक्शन में इलेक्ट्रॉन्स फ्लो होने लग जाएंगे, सारे इलेक्ट्रॉन्स। अब इलेक्ट्रॉन्स फ्लो होंगे तो ऐसा थोड़ी है कि सिर्फ वहां पे इलेक्ट्रॉन्स ही हैं, ऐसा है नहीं है, वहां पे एटम्स हैं या जिन एटम से इलेक्ट्रॉन निकल रहे हैं वो आयंस हैं। तो क्या होगा कि वहां पे कोलिजन होगा, ठीक है। कोलिजन किसके किसके बीच में होगा, इलेक्ट्रॉन और एटम के बीच में होगा, इलेक्ट्रॉन और आयंस के बीच में होगा। क्या होगा, कोलिजन होगा। अब अगर कोलिजन होगा तो क्या होगा, कोलिजन होगा तो स्पीड कम हो जाएगा ना इलेक्ट्रॉन्स का, है ना। जब आप कोई गाड़ी चल रहा है रोड पे, वो जाके किसी को ठोक दिया, ठीक है, कोई खड़ा है आदमी उसको जाके ठोका, तो क्या होगा कि वो आदमी तो फेंकाएगा ही, पर साथ में वो जो आपका गाड़ी है, मान लीजिए कि साइकिल है, ट्रक है रुका हुआ, ठीक है, ट्रक है, एटम तो ट्रक ही हो गया, बहुत बड़ा होता है, इलेक्ट्रॉन बहुत ज़्यादा छोटा है, तो एक ट्रक है रुका हुआ, साइकिल आया उसको ठोक दिया, ठीक है, तो ट्रक को कुछ नहीं होगा, साइकिल का स्पीड पूरा रुक जाएगा, साइकिल वहीं पर खड़े हो जाएगा। वैसा ही जो है इलेक्ट्रॉन होगा, इलेक्ट्रॉन साइकिल की तरह है और एटम ट्रक की तरह है। इलेक्ट्रॉन आएगा, एटम को ठोकेगा, एटम को तो कुछ होगा नहीं, इलेक्ट्रॉन वहीं रुक जाएगा। दोबारा से फिर पोटेंशियल डिफरेंस क्या करेगा, उसको उस पर वर्क डन करेगा, फिर इलेक्ट्रॉन आगे बढ़ने लग जाएगा। ऐसा ही होगा। तो क्या हुआ कि इलेक्ट्रॉन जो टकराया वहां पे, तो क्या हुआ, उस एटम ने अपोज किया, किसको अपोज किया, मोशन ऑफ इलेक्ट्रॉन को। मोशन ऑफ इलेक्ट्रॉन को अपोज किया यानी इलेक्ट्रिक करंट को अपोज किया, क्योंकि इलेक्ट्रॉन्स फ्लो होंगे तभी इलेक्ट्रिक करंट फ्लो होगा। तो ये कॉलिजन क्या सब ऑब्टेन करता है, ये अपोजिशन क्रिएट करता है, ठीक है, क्रिएट्स अपोजिशन फॉर किसके लिए, इलेक्ट्रिक करंट के लिए, ठीक है। इलेक्ट्रिक करंट के लिए ये अपोजिशन क्रिएट करता है and this opposition, this opposition is known as resistance. इसी अपोजिशन को हम क्या बोलते हैं, रेसिस्टेंस बोलते हैं, जो यहाँ पे हमने लिखा है आर। तो यहाँ से आपके पास एक V का फॉर्मूला आ गया, V is equals to I R. V का एक फॉर्मूला और हम लोग पढ़ चुके हैं पिछली वीडियो में, V is equals to W by Q, ठीक है, V is equals to W by Q, V is equals to I R, ये फॉर्मूलाज हैं हमारे पोटेंशियल डिफरेंस का। अब यहाँ पे रेसिस्टेंस आपको समझ में आ गया होगा, तो रेसिस्टेंस समझ में आया तो देखिए अब यहाँ पे एक चीज और क्लियर हो गई होगी कि I जो है सिर्फ पोटेंशियल डिफरेंस पे डिपेंड नहीं करता है, है ना। अभी हमने देखा पोटेंशियल डिफरेंस बढ़ाने से I बढ़ रहा था, पर क्या हो अगर ये रेसिस्टेंस बढ़ जाए, ये रेसिस्टेंस बढ़ेगा तो I घटेगा, यानी कि जो आपका I है, यहां से आप ऐसे फॉर्मूला भी निकाल सकते हैं, I का वैल्यू देखिए क्या आएगा, I is equals to आ जाएगा V by R. तो यहां से I क्या है, I is directly proportional to potential difference, whereas I is inversely proportional to the resistance of the conductor, ठीक है। रेजिस्टेंस कांस्टेंट टर्म है पर ये चेंज हो सकता है। चेंज कैसे होता है ये हम लोग नेक्स्ट वीडियो में एक रेसिस्टेंस पे, नेक्स्ट पूरा जो वीडियो होगा वो सिर्फ और सिर्फ रेसिस्टेंस पे होगा, ठीक है। तो फिलहाल के लिए आप समझ लीजिए कि आर जो है रेसिस्टेंस वो कंडक्टर पे डिपेंड करेगा, अलग-अलग कंडक्टर का अलग-अलग रेसिस्टेंस होगा। पर अगर हम रेसिस्टेंस को बढ़ाएंगे तो आई का वैल्यू घटेगा, ठीक है, याद रखना है इस बात को। तो यहाँ पे Ohm's Law में इतना सा ही था। एक चीज और है, ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन है, ठीक है, वो भी आप देख लीजिए। जैसे मान लीजिए कि हम ग्राफ बना रहे हैं, ठीक है, वी आई ग्राफ, ठीक है। तो देखिए यहाँ पे हम लोग V को y एक्सिस में लेते हैं और I को x एक्सिस में लेते हैं। इसका रीजन ये है कि x axis is the independent variable, x axis क्या है, इंडिपेंडेंट वेरिएबल है, y axis is the dependent variable, ठीक है। तो यहाँ पे हम लोग V को यहाँ लेते हैं, I यहाँ लेते हैं, वी आई ग्राफ बोलते हैं इसको, ठीक है। तो यहाँ पे जैसे आपका कोई भी, मान लीजिए कि हमने दो वोल्ट करंट लिया, ठीक है, तो इसको, तो यहाँ पे आपका जो है zero point five ampere, sorry दो वोल्ट हमने पोटेंशियल डिफरेंस लिया तो zero point five ampere current produce हुआ, ठीक है। इसको हमने चार किया तो ये एक हो गया, ठीक है। इसको हमने छः किया तो ये वन पॉइंट फाइव हो गया, इसको हमने एट किया तो ये हो गया टू पॉइंट जीरो, ठीक है। तो इस तरह से जो है ये बढ़ रहा है, मतलब आप कह सकते हैं कि जब आप इसका ग्राफ ड्रॉ कीजिएगा तो स्ट्रेट लाइन ग्राफ ड्रॉ मिलेगा हमको, स्ट्रेट लाइन ग्राफ मिलेगा, तब तक स्ट्रेट लाइन मिलते रहेगा जब तक कि फिजिकल कंडीशंस कांस्टेंट हैं। सेम कंडक्टर यूज कर रहे हैं, कोई टेम्परेचर नहीं बढ़ा रहे, लेंथ ऑफ वायर फिक्स रखा हुआ है हमने, ठीक है। अगर ये सभी चीजें हमने फिक्स रखी हुई हैं तो हमको स्ट्रेट लाइन मिलेगा। ये इसको कहते हैं graphical representation of Ohm's law, ठीक है। तो आपको ना जैसे ऐसा ग्राफ दिया हुआ हो सकता है और पूछेगा कि किसी भी पॉइंट पे, जैसे यहाँ पे एक पॉइंट ले लिया, ये पॉइंट, ठीक है, ये ए पॉइंट है, बोलेगा कि ए पॉइंट पे रेसिस्टेंस क्या है सर्किट का, ए पॉइंट पे रेसिस्टेंस क्या है सर्किट का। तो ए पॉइंट पे हम लोग क्या करेंगे, हम लोग यहाँ से लाइंस ड्रॉ कर लेंगे, ठीक है। तो लाइंस ड्रॉ करेंगे तो हमको मिलेगा कि जो हमारा पोटेंशियल डिफरेंस है वो एट वोल्ट है और जो आई है वो क्या है, टू एम्पेयर है, ठीक है। ये आई का वैल्यू है, ये वी का वैल्यू है। तो आर का वैल्यू यहाँ से अगर आप देखें तो R is equals to V by I, है ना। तो वी का वैल्यू कितना है, वी का वैल्यू एट है, आई का वैल्यू टू है, तो यहाँ से आपका फोर ओम, यही चीज बताने वाले थे हम, ओम, ठीक है। इसको ओम प्रोनाउंस करते हैं, ओम भी लिख सकते हैं, ये ऐसा यूनिट है रेसिस्टेंस का, ठीक है। Volt, one volt by one ampere आपको वन ओम देता है, ठीक है। ये ओम है, ये ऐसा यूनिट है किसका, रेसिस्टेंस का। तो रेसिस्टेंस अगर हम ग्राफ में किसी पॉइंट पे निकालेंगे या कहीं भी, भी हम लोग रेसिस्टेंस निकालेंगे तो V बाई आई से निकालेंगे। तो देखिए यहाँ पे तीन फॉर्मूलास आ गए, एक है V is equals to I R, दूसरा I is equals to V by R, तीसरा R is equals to V by I। तो आई होप आपको Ohm's Law क्लियर हो गया होगा। इसमें कुछ नहीं है, बहुत ही इजी टॉपिक है ये, ठीक है। इतना सा में अगर आप इतना सारी चीजें याद रख लेते हैं तो आपको सब चीज रेसिस्टेंस से लेके Ohm's Law तक सारी चीजें अच्छे से क्लियर हो जाएंगी। और रेसिस्टेंस अगर अभी क्लियर नहीं भी हुआ तो बिल्कुल घबराना नहीं है, नेक्स्ट वीडियो जो है रेसिस्टेंस पे ही बनेगा और रेसिस्टेंस किन किन चीजों पे डिपेंड करता है हम लोग सब कुछ उस समय देखेंगे। तो तब तक के लिए बाय, और चैनल पे नए हैं तो प्लीज सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, खूब सारा शेयर करें। Thank you.